पुम्रहा आज दुनिया के सबसे शांदार गेंदबाजों में से एक है उनकी आग उगलती गेंदों के सामने अच्छे से अच्छा बल्ले बाज पानी मांगने लगता है उनकी गेंदों के सामने अच्छे से अच्छा बल्ले बाज हैरान परेशान हो जाता है लेकिन अब बुम्राह की स्पीड से कोई विदेशी खिलारी नहीं बलकि खुद उनकी टीम के कप्तान कोहली परिशान हो गए भारत ने अपने पहले मैच में अफरीका को हराका टूनामेंट में शांदार आगाज किया जिसमें बुम्राह का बड़ा योगदान रहा बुम्राह ने सुर्वाती ओवर्स में अफरीकी टीम को दो बड़े जटके दिये थी मैच के बाद कोहली ने रोहिश शर्मा और तेज गेंबाज बुम्राह की जमकर तारिफ कप्तान कोहली ने बुम्राह की प्रसंशा करते वे कहा कि जस्पीत एक अलग इस्तर का गेंबाज है बल्लेबाद उसके सामने हमेशा दबाओ अनुभव करते हैं चहल भी शांदार गेंबाजी कर रहा है बुम्राह इतनी तेजी से गेंड डालता है कि दिकौक का कैच जब मैंने लिया तो अगले 15 मिनट तक मेरा हाँ जणनाता रहा कोली ने कहा कि बुम्राह ने जिस तरह से अमला को आउट किया वो शांदार था मैंने अमला को इस तरह से इस लिप में कैच देते कभी नहीं देखा रैसे आपको बता दें कि बुम्राह दुनिया के नमबर एक तेज गेंड बाज है पिछले कुस सालों में बुम्राह ने अपनी गेंड बाजी से सभी को प्रभावित किया है टेस्ट किरकेट हो या फिर वन डेग बुम्राह ने किरकेट के सभी फोर्मैट में खुद को साबित किया है लेकिन अब टीम इंडिया विशुकप खेल रही है इस लिहास से तमाम किरकेट फैंस के साथ साथ टीम भी चाहेगी कि बुम्राह इसी तरह से अपनी गेंड बाजी से बल्ले बाजों पर कहर बनकर टोटते रहें क्योंकि बुम्राह का प्रदर्शन भारते टीम के विशुकप में सफर को आगे ले जाने में मदद करेगा और खास्तोर पर सुरवाती मैचों में देखकर लग रहा है कि विशुकप 2019 में गेंड बाजों को काफी मदद मिलेगी इस लिहास से अगर किरकेट केस महा संगराम में भारते टीम के तेज गेंड बाज शांदार प्रदर्शन करते हैं तो ये कहना गलत नहीं होगा कि भारत को विशुकप दीटने से कोई रोक नहीं सकता